नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि अभी हाल ही में क्या किया गया है। हमारे देश के twenty fifth chief election commissioner Rajiv Kumar ji की नियुक्ति की गई है। उनसे पहले सुशील चंद्रा जी थे। अब बात आ जाती है कि Chief Election Commissioner की, तो इससे रिलेटेड जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, फॉर एग्जांपल की इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड आर्टिकल क्या-क्या हैं, मतदाता दिवस कब बनाया जाता है, इस चीफ इलेक्शन कमीशन की Power and Function क्या है, इनकी क्या लिमिटेशन है, इनको कैसे हटाया जा सकता है, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो कुछ भी लिखने का नहीं है, आराम से सुनने का है, सारी चीजें आपको लिखी लिखाई मिल जाएंगी। तो चलिए, अभी क्या किया है, राष्ट्रपति जी ने राजीव कुमार को राजीव कुमार को मुख्य चुनाव आयुक्त यानी 25वें सीईसी यानी Chief Election Commissioner के रूप में नियुक्त किया है। ये सुशील चंद्रा की जगह लेंगे। अब इससे रिलेटेड जो भी हमारे सामने इंफॉर्मेशन आती है Chief Election Commissioner या इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड, उन तमाम बातों को हम कवर कर लेते हैं। देखिए, भारत निर्वाचन आयोग जिसे चुनाव आयोग के नाम से जाना जाता है, एक ऑटोनॉमियस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, अथॉरिटी है। और यहाँ पर ये क्या काम करती है, ये संघ और राज्य के चुनाव प्रक्रियाओं का संचालन करते हैं। यानी संघ यानी कि लोकसभा या राज्यसभा या प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट या राज्य के अंदर जो चुनाव होते हैं उनसे रिलेटेड सारे काम जो है वो Chief Election Commissioner के यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा करवाए जाते हैं। अब चुनाव आयोग की जो स्थापना है इसकी की गई थी 25 जनवरी 1950 को, और इसी दिन को राष्ट्रीय मतदाता के दिवस रूप के रूप में भी मनाया जाता है। तो ये चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अब यहाँ पर आयोग का, ये कमीशन का जो सचिवालय कहाँ पर है, नई दिल्ली के अंदर है। ये देश के अंदर लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इन सबसे रिलेटेड सारे चुनाव जो हैं वो इसके द्वारा कराए जाते हैं, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा करवाए जाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ आ जाती है कि इसका राज्यों में पंचायतों और नगर पालिकाओं के चुनावों से कोई भी संबंध नहीं है। पूछा जा सकता है एग्जाम में कि भाई चीफ जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वो क्या स्टेट के जो यहाँ पर नगर पालिकाओं हैं इसका इलेक्शन करवाते हैं, तो आंसर होगा नो, भाई स्टेट के लिए अलग से एक राज्य चुनाव आयोग है वो ये काम करवाते हैं। तो इस चीज का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हो जाती है। अब जितने भी रिलेटेड इससे आर्टिकल है एक बार उन पे नजर लगा मार लेते हैं। जैसे भारतीय संविधान के पार्ट 15 में आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक ये चुनावों से संबंधित है और इन मामलों हेतु एक आयोग की यानी कमीशन की स्थापना भी करते हैं। अब बात करते हैं आर्टिकल 324, इसका क्या मतलब है कि चुनाव का अधीक्षण यानी सुपरिटेंडेंस हो गया, डायरेक्शन हो गया, उसको कंट्रोल करना हो गया, ये सारा कौन करेगा? ये चुनाव आयोग के द्वारा करवाया जाएगा। आर्टिकल 325, इसमें बोला गया कि धर्म, जाति या लिंग के आधार पर आप किसी भी व्यक्ति को ऐसा नहीं कह सकते कि तुम्हारा धर्म अलग है तो हम तुम्हें मतदाता की सूची में शामिल नहीं करेंगे। भाई यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होगा, सब लोग जो है वो इक्वल होंगे, यहाँ पर सबका नाम जो है मतदाता सूची के अंदर आया जाएगा। तो ये बताता है आर्टिकल 325। आर्टिकल 326 कहता है कि लोकसभा एवं प्रत्येक राज्य की विधानसभा के लिए जो निर्वाचन है उसकी जो क्राइटेरिया रखी गई है, एक वयस्क मताधिकार यानी कि 18 ईयर जो हो जाते हैं, 18 साल के जो उम्र के जो बच्चे हो जाते हैं, तो वहां पर वो मतदाता यानी कि वोट वो डाल सकते हैं। अब बात करें कि आर्टिकल 327 विधायिका द्वारा चुनाव के संबंध में संसद के कानून बनाने की शक्ति है कि यानी कि पार्लियामेंट चाहे तो चुनाव से रिलेटेड कोई कानून, कोई लॉ जो है वो पास कर सकते हैं, बना सकते हैं। सेम 328 आर्टिकल में बोला गया कि राज्य के विधानमंडल को इसके चुनाव के लिए कानून बनाने की शक्ति है। और आर्टिकल 329 चुनावी मामलों में अदालतों का हस्तक्षेप पर रोक, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि चुनावी मामलों में क्या अदालत हस्तक्षेप करेगी, यहां पर लगाती है रोक। भाई कौन सा आर्टिकल लगाता है रोक? आर्टिकल 329। तो ये सारे हो जाते हैं आर्टिकल 324, 25, 26, 27, 28, 29। अब निर्वाचन आयोग की संरचना यानी कि स्ट्रक्चर क्या है, कौन कौन इसके अंदर होते हैं। देखिए निर्वाचन आयोग में मूलतः एक चुनाव आयुक्त का प्रावधान था, यानी एक ही होगा, एक Election Commissioner होंगे। लेकिन बाद में क्या हुआ, एक संशोधन किया गया Election Commissioner अमेंडमेंट एक्ट 1989। इसमें क्या किया गया, इसको तीन सदस्य, एक मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया। अब निर्वाचन आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त यदि कोई हो जो राष्ट्रपति समय समय पर तय कर सकता हो, उससे मिलकर बना होता है। आज की डेट की अगर बात करें तो वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त और इनके अलावा दो अन्य चुनाव आयुक्त भी शामिल हैं। राज्य स्तर पर बात करते हैं तो राज्य स्तर पर निर्वाचन आयोग की सहायता मुख्य चुनाव अधि-, मुख्य चुनाव अधिकारी द्वारा की जाती है, जो एक आईएएस रैंक का अधिकारी होता है। तो ये हो जाता है हमारे सामने राज्य का और जो सेंटर हो गया इन सब का। अब बात करते हैं कि इनका कार्यकाल और इनकी नियुक्ति। देखिए राष्ट्रपति जो है वो मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य जो चुनाव आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति करते हैं। इनका जो कार्यकाल है वो छह साल का होता है या फिर कहेंगे वो पैंसठ साल तक ही यहाँ पर रह पाते हैं। पैंसठ साल बोले तो अगर किसी की नियुक्ति अगर 64 पे हुई है तो वो एक साल ही काम कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर छह साल लिखा है तो नहीं, वो 65 की ईयर के हो गए तो उनको रिटायरमेंट लेनी पड़ेगी। यानी दोनों में से पहले कोई भी हो जाए, चाहे वो छह साल क्राइटेरिया पूरा हो जाए या फिर वो पैंसठ साल के पहले हो जाए, तो वहां पर वो रिटायर हो जाएंगे।
इन्हें भारत के सर्वोच्च न्यायालय यानी जो सुप्रीम कोर्ट होता है उनके जो जजेस होते हैं उनके इक्वल दर्जा प्राप्त होता है, इतनी पावरफुल बॉडी होती है और उन्हीं के समान वेतन भत्ते मिलते हैं। और इनका रिमूवल जो है सेम वैसे ही किया जाता है जैसे यहाँ पर जो न्यायाधीश होते हैं, जो सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनको हटाने की जो प्रक्रिया होती है वैसे ही मुख्य चुनाव आयोग की प्रक्रिया वहां पर फॉलो की जाती है। ये वैसे भी कभी भी इस्तीफा दे सकते हैं और उनके कार्यकाल की जो है वो कभी भी समाप्ति या फिर उनको कभी भी हटाया जा सकता है। लिमिटेशन क्या है? देखिए, संविधान के निर्वाचन आयोग के सदस्यों की योग्यता जो है वो कानूनी, शैक्षिक, प्रशासनिक, न्यायिक निर्धारित नहीं की गई है। संविधान ने चुनाव आयोग के सदस्यों का कार्यकाल, इसमें इसकी कोई डेफिनेशन नहीं दी गई है सही ढंग से। संविधान ने जो सेवानिवृत्त, जो रिटायर चुनाव आयुक्त हैं उनको सरकार द्वारा किसी और नियुक्ति से वंचित नहीं किया गया, मतलब कि सरकार चाहे तो उनको किसी और नियुक्ति के अंदर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये एक कुछ चीजें आ जाती हैं। अब बात करते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो क्या-क्या काम करते हैं। देखिए, डिवीजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी करना, प्रिपेयरिंग करना, अप टू डेट चीजें रखना, वैलिड जो मतलब जो वोटर्स हैं उनकी वैलिडिटी कि भाई हाँ ये वोटर है, सही है, नहीं है, या फिर इसका कहीं और दूसरे राज्य के अंदर चले गए, इन तमाम चीजों को कौन करता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करता है। नोटिफिकेशन निकालना कि भैया इलेक्शन कब है, फिर प्रिपेयरिंग करना, और यहाँ पर डिक्लेयर करना इलेक्शन रिजल्ट को, fix and limit the election expenses and code of conduct. इसके अलावा सिक्योरिटी एंड नॉमिनेशन पेपर हो गए, settle down dispute referred by the president, इन तमाम कामों को कौन करता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा किया जाता है। अब जो पावर है उनके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, संसद के जो परिसीमन आयोग है अधिनियम के आधार पर पूरे देश में निर्वाचन क्षेत्र की सीमाओं पर निर्धारण करना है। देखिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का काम क्या होता है कि डीलिमिटेशन करना। डीलिमिटेशन का मतलब होता है जैसे कि ये भारत हो गया, ये एरिया हो गया, तो यहाँ पर इस एरिया में जनसंख्या के आधार पर एक एमएलए या एमपी को नियुक्त करना, ये काम एक तरीके से डीलिमिटेशन कहलाता है, इसको परिसीमन कहते हैं। तो ये परिसीमन कौन करता है? इलेक्शन कमिश्नर ही करता है। समय समय पर मतदाता सूची तैयार करना, सभी मात-, सभी पात्र मतदाताओं का उनका रजिस्ट्रेशन करना, राजनीतिक दल है उनको मान्यता देना, उनको चुनाव चिन्ह है डिस्ट्रीब्यूट करना, यह राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के लिए चुनावों के आदर्श आचार संहिता <coughs> सॉरी जारी करता है ताकि <coughs> सॉरी ताकि कोई अनुचित कार्य न, न करे और सत्ता में मौजूद लोगों द्वारा शक्ति का दुरुपयोग न किया जाए। इसके अलावा सलाहकार, क्षेत्राधिकार और अर्ध न्यायिक कार्य, मतलब कि एक तरीके से क्वासी जुडिशियल फंक्शन भी होते हैं इलेक्शन कमीशन के पास। जैसे कि यहाँ पर कोई भी मैटर ऐसा आता है जिसमें होता है कि इस आ, मतलब कि यहाँ पर किसी को अयोग्य घोषित करना है, तो इसका जो है फैसला कौन करता है? किसी भी चुनाव में आ, किसी ने अगर गलत ढंग से दोषी पाए गए हैं तो उसका फैसला जो है वो इलेक्शन कमीशन के द्वारा किया जाता है, या फिर कोई सर्वोच्च न्यायालय चले गए या उच्च न्यायालय चले गए, सामने आते हैं, तो वो इस सवाल का आयोग की राय के लिए भी भेजा जाता है कि क्या ऐसे व्यक्ति को अयोग्य घोषित किया जाए, यदि हाँ तो किस अवधि के लिए। अगर उसने कोई भ्रष्ट आचरण किया है, <coughs> लगता है ज्यादा ही खांसी हो रही है, <coughs> सॉरी। अब यहाँ पर आयोग के पास ऐसे ऐसे किसी उम्मीदवार की अयोग्य घोषित करने की शक्ति है जो समय के भीतर और कानून द्वारा निर्धारित तरीके से अपने चुनावी खर्चों का लेखा जोखा नहीं करते हैं, अगर उसमें करने में विफल रहते हैं तो ये इलेक्शन कमीशन जो है उसको अयोग्य यानी डिस्क्वालीफाई वहां पर कर सकते हैं। तो ये हो जाता है हमारे सामने Chief Election Commissioner से रिलेटेड या फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी ये, आपको कुछ भी लिखना नहीं था। फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ जो है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा, तो वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो चैनल को शेयर भी कर सकते हैं और वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.